Hello friends, my name is Kartik. मेरे चैनल लव you kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये sprouts हैं मूंग के। आज हम इसे, ये खिले खिले sprouts आज हम इसे इसे ही बनाना सीखेंगे। sprouts बनाने के लिए सबसे पहले हमको थोड़ी मूंग की दाल चाहिए होगी, जिसको हम इस बाउल में डाल के अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। मूंग की दाल को अच्छी तरह से वॉश करके इसको मैंने भिगो के रख दिया है। इसको हमें या तो अगर आप रात को भिगोएंगे तो रात को आप पूरी रात को रखना पड़ेगा, पूरी रात। और अगर आप सुबह भिगोएंगे तो आप पूरे दिन रख के आप इसको शाम को आ, इसका पानी निकाल सकते हैं। और ये हमारी दाल अब आ, जो हम हमने कल रात को भिगोई थी, अब मैंने उसका इसका पानी ड्रेन करके ये हमने दाल देखिए कितनी फूल गई है दाल। अब हम इससे sprouts बनाएंगे अपने। तो sprouts बनाने के लिए आपको कोई एक छन्नी लेनी है, कोई भी एक छन्नी ले लीजिए, या फिर ये ऐसी वाली छन्नी भी ले सकते हैं आप, ऐसे वाली छन्नी भी ले सकते हैं। इसमें आप अपनी दाल को डाल दीजिए। दाल को डालने के बाद आप इसको ऐसे रख सकते हैं और फिर इसको किसी प्लेट से ढक भी सकते हैं, किसी प्लेट से ढक देंगे। जो हमने ये sprouts रखे हैं इसको कम से कम आपको 12 से 15 घंटे तक ऐसे रखने हैं। उसके बाद आपके sprouts बनके रेडी हो जाएंगे। तो देखिए अब हमारे जो 12 घंटे हमने इस जो ये भिगोई थी मूंग, 12 घंटे हो चुके हैं और देखिए कितने बढ़िया sprouts बनके तैयार हो चुके गए हैं। ये जो हमारे sprouts बनके रेडी हो चुके हैं, इसको अपने बाउल में डाल दीजिए और इससे आप कुछ भी बना सकते हैं। अगर आपको मेरी video पसंद आई तो आप लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।